इस वीडियो में आप Styles को इम्प्लीमेंट करना सीखेंगे, कैसे आप इंडिविजुअल एलिमेंट्स को style कर सकते हैं, किस तरह से आप होल document को style कर सकते हैं, किस तरह से आप table of content create कर सकते हैं style की बेस पे, किस तरह से आप outline क्रिएट कर सकते हैं और किस तरह से आप इजीली नेविगेट कर सकते हैं विद इन अ document. तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ ऑलरेडी मैंने document ओपन किया हुआ है जिसमें मैंने Styles को अप्लाई करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आ रहा है इंट्रोडक्शन, ये मेरी मेन हेडिंग है, मीन्स हेडिंग वन है। तो इसके ऊपर मैंने सिंगल क्लिक करना है, किसी भी जगह पर क्लिक कर लूँगी एंड then यहाँ पे Styles ग्रुप में हेडिंग वन की ऑप्शन है, आपने इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे हेडिंग वन जो है वो style अप्लाई हो चुका है इंट्रोडक्शन के ऊपर। अब आप इसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं। तो मॉडिफाई करने के लिए आपने इसके ऊपर राइट क्लिक करना है एंड then modify के ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ पे modify style का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप फॉन्ट फैमिलीज की चेंज कर सकते हैं। यहाँ से मैं इसका फॉन्ट style चेंज कर लेती हूँ। देन यहाँ पे मैं इसका साइज़ भी चेंज कर लेती हूँ, इसको मैं ट्वेंटी कर लेती हूँ, इसको मैं बोल्ड कर लेती हूँ। आप इसको इटैलिक भी कर सकते हैं, अंडरलाइन भी कर सकते हैं। देन यहाँ पे आप फॉन्ट कलर चेंज कर सकते हैं इसका, मैं यहाँ पे इसका भी चेंज कर लेती हूँ। देन आप इस टेक्स्ट की अलाइनमेंट भी चेंज कर सकते हैं, आप इसको लेफ्ट कर सकते हैं, सेंटर कर सकते हैं और राइट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं इसको सेंटर अलाइन कर लेती हूँ। देन यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन आपको नज़र आ रही होगी, वो बेसिकली है क्या, यहाँ पे आप इसका प्रीव्यू अगर देखें तो इंट्रोडक्शन के बिलो यहाँ पे पैराग्राफ है। अब जब मैं फर्स्ट वन को चूज़ करूँगी तो इंट्रोडक्शन और पैराग्राफ में जो स्पेसिंग है वो कम हो चुकी है। अगर आपने इसको इंक्रीज़ करनी हो तो आप मिडल वन के ऊपर क्लिक करेंगे और अगर आपको इससे भी ज़्यादा स्पेसिंग चाहिए तो देन आप लास्ट वन को चूज़ करेंगे। यहाँ से मैं इस मिडल वन को चूज़ कर लेती हूँ। देन यहाँ पे ऑप्शन है format की, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और आपने यहाँ पे फॉन्ट के ऊपर आ जाना है। यहाँ पे आप फॉन्ट Styles हैं जो आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आपने इसको टेक्स्ट को अंडरलाइन करना है तो यहाँ से आप अंडरलाइन टाइप भी चेंज कर सकते हैं, इसके कलर भी चेंज कर सकते हैं। बट मुझे चूँकि अंडरलाइन नहीं करना तो इसको यहाँ से मैं क्लोज़ कर लेती हूँ एंड देन मैं यहाँ पे ओके के ऊपर क्लिक कर लेती हूँ। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हेडिंग वन style है वो मॉडिफाई हो चुका है। नेक्स्ट हम मूव करते हैं। यहाँ पे अब हेडिंग टू है मेरी, क्योंकि ये लेवल टू है, तो अब यहाँ पे मैंने इसके ऊपर जो style अप्लाई करना है वो लेवल टू करना है, मीन्स हेडिंग टू। तो यहाँ पे सिंगली इस हेडिंग के ऊपर मैंने सिंगल क्लिक कर लेना है। देन यहाँ पे Styles ग्रुप में मैंने आना है, यहाँ पे ड्रॉप डाउन लिस्ट को मैं ओपन कर लेती हूँ और इसके ऊपर मैं हेडिंग टू style अप्लाई कर लेती हूँ। अब सेकंड के ऊपर मूव करते हैं, यहाँ पे भी मैं हेडिंग टू इसके ऊपर भी अप्लाई कर लेती हूँ। अब इसको भी अगर आप मॉडिफाई करना चाहते हैं तो आप इजीली कर सकते हैं। अगेन मैं यहाँ पे राइट क्लिक कर लेती हूँ और मॉडिफाई के ऊपर क्लिक कर लेती हूँ। अब यहाँ पे मैं फ़ॉन्ट फैमिली चेंज नहीं कर रही इसकी, सिर्फ यहाँ से इसके मैं जो फ़ॉन्ट साइज़ है वो मैं चेंज कर लेती हूँ, इसको मैं सिक्सटीन कर लेती हूँ, इसको बोल्ड कर लेते हैं और साथ इसका जो टेक्स्ट कलर है या फ़ॉन्ट कलर है वो मैं यहाँ से चेंज कर लेती हूँ। मैं यहाँ से इसका कलर चेंज कर लेती हूँ एंड देन मैं ओके के ऊपर क्लिक कर लेती हूँ। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हेडिंग टू जो style है वो मॉडिफाई हो चुका है। सिंगल क्लिक से आप होल document को style कर सकते हैं। देन यहाँ पे हम बॉटम पे मूव करती हूँ, यहाँ पे वन पॉइंट थ्री है, ये इसके ऊपर भी हेडिंग टू है, ये आ, ये भी लेवल टू हेडिंग है, तो यहाँ पे हेडिंग टू style इसके ऊपर भी अप्लाई कर लेते हैं। देन डाउनवर्ड मूव करते हैं, वन पॉइंट फाइव है तो इट्स मीन ये भी लेवल टू है और ये भी लेवल टू है, इसके ऊपर भी हेडिंग टू अप्लाई कर लेते हैं।
देन डाउनवर्ड मूव करती हूँ। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये हेडिंग टू की सब हेडिंग है, इट्स मीन कि ये हेडिंग थ्री है, लेवल थ्री पे आ रही है। तो यहाँ पे अब मैं हेडिंग थ्री अप्लाई करूँगी और इसको भी मैं यहाँ पे मॉडिफाई भी कर लेती हूँ। अगेन मॉडिफाई के ऊपर क्लिक कर लेती हूँ। यहाँ पे इसका मैं फ़ॉन्ट साइज़ यही रहने दूँगी, सिर्फ इसको मैं बोल्ड कर लेती हूँ और यहाँ पे इसका जो फ़ॉन्ट कलर है वो मैं यहाँ से चेंज कर लेती हूँ। देन मैं ओके के ऊपर क्लिक कर लेती हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हेडिंग थ्री भी हमारी स्टाइल हो चुकी है और हमने इसको मॉडिफाई कर लिया है। आपने सिंपली उस टेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है, ये कर्सर को वहाँ पे प्लेस कर लेना है जिसको आपने स्टाइल करना हो, आप स्टाइल को सिलेक्ट कर सकते हैं। देन यहाँ पे अगेन मैं इसको भी क्लिक कर लेती हूँ और हेडिंग थ्री इसके ऊपर भी अप्लाई कर लेती हूँ और इसके ऊपर भी हेडिंग थ्री अप्लाई कर लेते हैं। देन 1.7 हेडिंग जो है ये हेडिंग टू है और इसके ऊपर हेडिंग टू स्टाइल जो है वो हम अप्लाई कर लेते हैं। देन डाउनवर्ड मूव करते हैं और यहाँ पे हेडिंग आ रही है 1.8, इट्स मीन ये भी हेडिंग टू है। तो यहाँ पे लेवल टू हेडिंग है तो इसके ऊपर भी हम हेडिंग टू स्टाइल जो है वो अप्लाई कर लेते हैं। अब यहाँ पे इस डॉक्यूमेंट में मैंने स्टाइल्स अप्लाई कर लिए हैं। अब आपके माइंड में ये आ रहा होगा कि हेडिंग्स को तो आपने स्टाइल कर लिया है, बट जो पैराग्राफ्स हैं उनको आप कैसे स्टाइल करेंगे। तो आपने सिंपली क्या करना है कि पैराग्राफ के ऊपर क्लिक करना है और देन यहाँ पे आपने इस ड्रॉप डाउन लिस्ट में आ जाना है। यहाँ पे आप देखेंगे जो सिलेक्टेड है वो नॉर्मल है, तो आपने क्या करना है, सिंपली इस नॉर्मल को मॉडिफाई कर लेना है। देन इसके ऊपर राइट क्लिक करना है और मॉडिफाई को आपने ओपन कर लेना है। अब जो स्टाइल्स आपने यहाँ पे अप्लाई करने हो यहाँ पे आपको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे इसका सिंपली मैं फ़ॉन्ट साइज़ जो है वो इंक्रीज़ कर लेती हूँ, ट्वेल्व कर लेती हूँ और मैं ओके के ऊपर क्लिक कर लेती हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो फ़ॉन्ट स्टाइल है वो यहाँ पे ट्वेल्व पिक्सल्स ऐड हो चुके हैं। अब अगर आपने इसकी लाइन स्पेसिंग वगैरह को भी इंक्रीज़ करना हो तो वो भी आप कर सकते हैं। सिंपली आपने क्या करना है, अगेन यहाँ पे नॉर्मल को आपने मॉडिफाई कर लेना है, राइट क्लिक करना है और मॉडिफाई के ऊपर मैं क्लिक कर लेती हूँ। यहाँ पे आपने format के ऊपर आना है, चूँकि ये पैराग्राफ है और पैराग्राफ के ऊपर आप जो स्टाइल्स अप्लाई करते हैं उसकी अलाइनमेंट चेंज होती है, तो आपने सिंपली क्या करना है, format के ऊपर आना है और यहाँ पे आपने पैराग्राफ को ओपन कर लेना है। अब अगर आपने अलाइनमेंट चेंज करनी हो तो यहाँ से लेफ्ट राइट सेंटर आप वो कर सकते हैं, आप इंडेंटेशन ऐड कर सकते हैं, आप लाइन स्पेसिंग भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे लाइन स्पेसिंग में मैं कर लेती हूँ वन पॉइंट फाइव लाइन्स और देन मैं ओके के ऊपर क्लिक कर लेती हूँ और प्रीव्यू में आप देख सकते हैं कि लाइन स्पेसिंग ऐड हो चुकी है। इसको मैं ओके करूँगी तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे डॉक्यूमेंट में जितने भी पैराग्राफ्स हैं उनके ऊपर ये स्टाइल अप्लाई हो चुका है। अब इस स्टाइल्स की बेस पे आप टेबल ऑफ कंटेंट भी क्रिएट कर सकते हैं। तो आप कैसे करेंगे, यहाँ पे इस डॉक्यूमेंट के स्टार्ट में मैं आ जाती हूँ। मैंने यहाँ पे इंसर्ट करना है क्योंकि यहाँ पे मैंने एक न्यू पेज ऐड करना है और यहाँ पे मैं ब्लैंक पेज ऐड कर लेती हूँ। अब यहाँ देख सकते हैं जो कंटेंट है मेरा वो सेकंड पेज पे मूव हो चुका है और ये जो फर्स्ट पेज है ये न्यू पेज जो मेरा ऐड हुआ है। यहाँ पे मैंने टेबल ऑफ कंटेंट को ऐड करना है, तो वो मैं कैसे करूँगी, सिंपली मैं रेफरेंसेस टैब के ऊपर क्लिक कर रही हूँ और यहाँ पे ऑप्शन है टेबल ऑफ कंटेंट्स की, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और देन यहाँ पे आपके पास टू ऑटोमेटिक टेबल्स की ऑप्शन है जिसमें ऑटोमेटिक टेबल वन है एंड सेकंड है ऑटोमेटिक टेबल टू। दोनों में डिफरेंस सिर्फ ये है कि यहाँ पे हेडिंग जो है वो कंटेंट्स की है और यहाँ पे हेडिंग जो है वो टेबल ऑफ कंटेंट्स की है। यहाँ से मैं टेबल टू को सिलेक्ट कर लेती हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं सिंगल क्लिक पे यहाँ पे हमारा जो टेबल ऑफ कंटेंट है वो क्रिएट हो चुके हैं, क्योंकि हमने इन ऑल हेडिंग्स के ऊपर जो स्टाइल अप्लाई किए थे उसी की बेसिस पे यहाँ पे हमारा टेबल ऑफ कंटेंट जो है वो ऐड हो चुका है। आपने अगर इसको अपडेट करना हो, इट्स मीन्स कि अगर आपने किसी हेडिंग को आगे पीछे मूव कर दिया है और अब आपने टेबल को अपडेट करना हो तो आप कैसे करेंगे? सिंपली यहाँ पे अपडेट टेबल की ऑप्शन आती है, यहाँ से आप इसको अपडेट कर सकते हैं। अगर आपने अपडेट पेज नंबर्स ओनली करना है या इंटायर टेबल को अपडेट करना हो तो यहाँ से आप इसको सिलेक्ट करेंगे एंड then ओके के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका जो होल table of content है वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगा। अब नेक्स्ट हम मूव करते हैं किस तरह से आप outline क्रिएट करते हैं या किस तरह से आप इस document में इजीली नेविगेट कर सकते हैं। तो वो आप कैसे करेंगे? सिंपली आपने व्यू टैब के ऊपर क्लिक करना है, देन यहाँ पे आपको ऑप्शन नज़र आएगी नेविगेशन पेन की। आपने इस नेविगेशन पेन को चेक मार्क कर लेना है यहाँ से और यहाँ पे अब आप देख सकते हैं कि हेडिंग के बिलो यहाँ पे वो हेडिंग्स आ रही हैं जो आपके document में ऑलरेडी आपने style की हुई हैं। हायरार्की आप देख सकते हैं, फर्स्ट हमारे पास आ रही है जो लेवल वन हेडिंग है वो है इंट्रोडक्शन, देन लेवल टू पे हमारे पास 1.1 से लेके 1.8 तक आ रही हैं और लेवल थ्री पे हमारी हेडिंग्स आ रही हैं जो 1.61 से लेके 1.64 तक हैं। अब यहाँ पे आप किसी भी हेडिंग के ऊपर जब क्लिक करेंगे तो आपका जो कर्सर है वो उस पर्टिकुलर हेडिंग के ऊपर मूव कर जाएगा। आप इजीली नेविगेट कर सकते हैं विद इन अ document. जिस भी हेडिंग के ऊपर आप क्लिक करेंगे आपका कर्सर जो है वो document में वहाँ पे मूव हो जाएगा। आप यहाँ पे हेडिंग्स के बेस पे भी नेविगेट कर सकते हैं, पेजेस के बेस पे भी कर सकते हैं। यहाँ पे अब जब मैं पेजेस को ओपन कर रही हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइव टोटल पेजेस हैं। जब मैं फोर्थ पेज के ऊपर यहाँ पे क्लिक कर रही हूँ तो यहाँ पे मेरा जो फोर्थ पेज है कर्सर उसके ऊपर मूव हो चुका है। देन इसको मैं यहाँ से क्लोज कर लेती हूँ। यहाँ पे आपने ये सीखा है अभी तक कि इंडिविजुअल एलिमेंट्स को आप कैसे style कर सकते हैं। अब अगर आपने होल document को style करना हो तो वो आप कैसे करेंगे? सिंपली आपने क्या करना है, डिज़ाइन टैब में जाना है और यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है Document formatting के, आपके पास ऑप्शन आ रही है जहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास style सेट्स अवेलेबल हैं जिनको आप चूज़ कर सकते हैं। Style सेट्स में डिफरेंस ये है कि आपके document में जो भी टाइटल्स हैं, हेडिंग्स हैं, पैराग्राफ्स हैं, उनके ऊपर ये Styles ऑटोमेटिकली अप्लाई कर देगा सिंगल क्लिक के ऊपर। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे मैं चूज़ कर लेती हूँ ब्लैक एंड वाइट और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस होल document के ऊपर जो style अप्लाई हुआ है वो अब चेंज हो चुका है। आप यहाँ से डिफरेंट चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे इसको ड्रॉप डाउन लिस्ट को यहाँ से आप ओपन करेंगे और यहाँ पे डिफरेंट Styles अवेलेबल हैं। इनको style सेट्स कहा जाता है। Style सेट्स इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये आपके document में जितने भी एलिमेंट्स हैं उन ऑल को style कर देते हैं। देन यहाँ पे इस शेडेड वन को मैं चूज़ कर लेती हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि होल document का जो मेरा style है वो अप्लाई हो चुका है विद अ सिंगल क्लिक। अब फॉर एग्जांपल आपको कोई गाइडलाइन दी गई है कि इन जो हेडिंग वन है उसका फ़ॉन्ट साइज़ ये होना चाहिए, फ़ॉन्ट फैमिली ये होनी चाहिए, तो आपने क्या करना है, सिंपली यहाँ पे होम के ऊपर जाना है और आप इसको एडिट कर सकते हैं। अब यहाँ पे हेडिंग वन को आप मॉडिफाई भी कर सकते हैं। तो अगेन आपने इसके ऊपर क्लिक करना है, राइट क्लिक करना है, मॉडिफाई के ऊपर क्लिक करना है और modify style का डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे आपने जो भी Styles इसके ऊपर अप्लाई करना है वो आप कर सकते हैं। यहाँ पे सिंपली मैं इसका फ़ॉन्ट साइज़ जो है वो मैं चेंज कर लेती हूँ, इसको मैं 18 कर लेती हूँ, इसको मैं यहाँ से बोल्ड कर लेती हूँ और इसको मैं टेक्स्ट को अलाइन कर लेती हूँ टुवर्ड सेंटर एंड देन मैं क्लिक कर लेती हूँ ओके के ऊपर। अब यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि आप इंडिविजुअल एलिमेंट को यहाँ पे भी मॉडिफाई कर सकते हैं। अगेन यहाँ पे मैं डिज़ाइन टाइप के ऊपर जा रही हूँ। अब यहाँ पे आपको ऑप्शन नज़र आएगी themes की, आप यहाँ पे themes को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट office जो है वो चूजन है। Themes जो है वो क्या है, कलेक्शन है कि आपका फ़ॉन्ट साइज़ कौन सा यूज़ हो रहा है, फ़ॉन्ट style कौन सा है, आपका जो कलर यूज़ हो रहा है document का वो कौन सा है, यहाँ से आप डिफरेंट थीम्स को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से इसको मैंने चूज़ कर लिया। नेक्स्ट हम मूव करते हैं। कलर पैलेट्स यहाँ पे गिवन है जिसमें से आप चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे चूँकि शेडेड वन है तो आपके होल document के ऊपर जो कलर पैलेट यूज़ होगी वो कौन सी होगी, तो यहाँ से आप इसको भी चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं इसको ब्लू वॉर्म को सिलेक्ट कर लेती हूँ। देन होल document का अगर आपने फ़ॉन्ट स्टाइल चेंज करना हो तो वो भी आप कर सकते हैं। सिंपली आपने यहाँ पे फ़ॉन्ट्स के ऊपर जाना है और यहाँ पे डिफरेंट Styles अवेलेबल हैं जिनको आप चूज़ कर सकते हैं। देन नेक्स्ट हम मूव करते हैं पैराग्राफ स्पेसिंग पे। और पैराग्राफ स्पेसिंग क्या है कि इस document में जितने भी हमारे पास पैराग्राफ्स आ रहे हैं उनमें आपने जो स्पेसिंग ऐड करनी हो तो यहाँ से आप इजीली कर सकते हैं। यहाँ से आप सिंगल क्लिक करेंगे और होल document के ऊपर वो स्पेसिंग ऐड हो जाएगी। यहाँ पे आपके पास कॉम्पैक्ट आ रहा है, टाइट है, ओपन है, रिलैक्स्ड है, तो यहाँ पे सिंपली मैं रिलैक्स के ऊपर क्लिक कर लेती हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लाइन स्पेसिंग ऐड हो चुकी है। देन नेक्स्ट यहाँ पे जो ऑप्शन अवेलेबल है वो है इफेक्ट्स। तो इफेक्ट्स क्या है कि आपके document में जो भी ऑब्जेक्ट्स यूज़ हुए हैं आपने उनके ऊपर अगर इफेक्ट ऐड करना है तो वो यहाँ से करेंगे। यहाँ पे मैंने एक डायग्राम ऐड किए हुए हैं, मीन्स कि एक ऑब्जेक्ट ऐड हुआ हुआ है ऑलरेडी। यहाँ पे मैं इसको सामने ले आती हूँ जो है फेजेस ऑफ गेम डेवलपमेंट। अब इसके ऊपर आप ये इफेक्ट्स ऐड कर सकते हैं। Document में जहाँ पे भी आपने कोई ऑब्जेक्ट क्रिएट किया हुआ है उसके ऊपर ये इफेक्ट्स ऐड होंगे। यहाँ पे मैं इफेक्ट्स के ऊपर जा रही हूँ और यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे मैं टेक्सचर को सिलेक्ट कर लेती हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टेक्सचर ऐड हो चुके हैं इन ऑब्जेक्ट्स के ऊपर। आप यहाँ से ग्लॉसी वन भी चूज़ कर सकते हैं, रिफ्लेक्शन कर सकते हैं, डिफरेंट है, आपने अपने रिक्वायरमेंट के मुताबिक यहाँ से इनको चूज़ कर लेना है। तो इस वीडियो में आपने सीखा है किस तरह से आप इंडिविजुअल एलिमेंट्स को स्टाइल कर सकते हैं, किस तरह से आप होल document को स्टाइल कर सकते हैं, किस तरह से आप table of content को क्रिएट कर सकते हैं on the basis of style, और किस तरह से आप इजीली नेविगेट कर सकते हैं विद इन अ document.